Hello students, welcome in my YouTube channel R.T Lectures. Students, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MCU और VCUG mean micturating cysto-urethrography और voiding cysto-urethrography के बारे में। तो आज की इस वीडियो में हम इस Procedure को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी डेफिनेशन की, किस प्रकार से इसे हम डिफाइन करते हैं कि MC procedure क्या होता है। What is MC procedure? MC is a radiological examination of the urethra and bladder in which bladder is filled with contrast via suprapubic or retrograde catheterization and the urethra and bladder. Structural and functional abnormalities and pathology is assessed during patient is micturate. That mean MCU urethra और ब्लैडर का एक रेडियोलॉजिकल एग्जामिनेशन होता है जिसके अंदर ब्लैडर को रिट्रोग्रेड या सुप्राप्यूबिकली कैथेटराइज करके कॉन्ट्रास्ट से फिल किया जाता है और जब पेशेंट मिक्चुरेट करता है तो उस दौरान उसकी रेडियोग्राफ लिए जाते हैं और यूरिथ्रा एंड ब्लैडर की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल एबनॉर्मलिटी और पैथोलॉजी को पता कर किया जाता है और उसकी जांच की जाती है। अब हम बात करते हैं स्टूडेंट इसके इंडिकेशंस की, मतलब किन किन कंडीशंस में यह Procedure किया जाता है। सबसे पहले बात करते हैं हम इसके फर्स्ट पॉइंट की, ज़्यादा मतलब mostly perform for prostate enlargement and check in bladder neck, change in bladder neck. That mean ज़्यादातर यह प्रोस्टेट ग्लैंड को एनलार्जमेंट और ब्लैडर नीक में किसी प्रकार के चेंज की कंडीशंस में किया जाता है। सेकंड है ब्लैडर आउटलेट ऑब्स्ट्रक्शन, मतलब ब्लैडर के आउटलेट में मतलब यहाँ पे किसी प्रकार का ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए यहाँ पे, तो उस कंडीशन में। थर्ड है सस्पेक्टेड ब्लैडर और यूरिथ्रल ट्रोमा, सस्पेक्टेड ब्लैडर और यूरिथ्रल ट्रोमा की कंडीशन उसमें। फोर्थ है ब्लैडर, फोर्थ है इसके अंदर suspected bladder and urethral trauma. Fourth है vesicoureteric reflux, that mean bladder से यूरिन को यूरेटर में ब्लैक बैक फ्लो होना, ब्लैडर से यूरिन का यूरेटर के अंदर बैक फ्लो होना उस कंडीशन में। फोर फिफ्थ है इसका suspected urethral fistula, suspected urethral fistula हो, वॉइडिंग डिफिकल्टीज मतलब पेशाब करने में कठिनाई हो। नेक्स्ट बात करते हैं इसके यूरिथ्रा, यूरिथ्रल स्ट्रक्चर, मतलब यूरिथ्रा में क्या सकराव हो जाना, यूरिथ्रल डायवर्टिकुला, यूरिथ्रा में डायवर्टिकुला का निर्माण होना, मतलब पाउच लाइक स्ट्रक्चर का निर्माण होना, यूरिथ्रल टीयर या, या यूरिथ्रल ऑब्स्ट्रक्शन, यूरिथ्रल ऑब्स्ट्रक्शन मतलब मीन यूरिथ्रा में किसी प्रकार के ऑब्स्ट्रक्शन का या रुकावट का आना, यूरिथ्रल टीयर मतलब यूरिथ्रा में के अंदर यूरिथ्रा का फट जाना, urethral mucosal tumour that mean urethra के अंदर किसी प्रकार के ट्यूमर का फॉर्मेशन होना। लास्ट है डिस्यूरिया, डिस्यूरिया मतलब पेशाब करते वक्त जलन या दर्द का महसूस होना।
अब हम बात करते हैं इसके Contraindications की, मतलब इस Procedure को कब कब नहीं करना चाहिए। फर्स्ट है acute UTI, that mean acute UTI का मतलब यूरिनरी ट्रैक्ट में तीव्र इन्फेक्शन हो उस कंडीशन के अंदर। सेकंड है रिसेंट इंस्ट्रूमेंटेशंस, रिसेंट इंस्ट्रूमेंटेशन मतलब that mean हाल ही में यूरिथ्रा या ब्लैडर की सर्जरी हुई हो। थर्ड है contrast allergy, that mean contrast media से पेशेंट को एलर्जी हो। फोर्थ है सस्पेक्टेड प्रेगनेंसी। इन सभी कंडीशन में इस Procedure को कॉन्ट्राइंडिकेट किया जाता है। हम बात करते हैं इसके इक्विपमेंट्स की। इस Procedure के दौरान कौन से इक्विपमेंट्स का रिक्वायरमेंट होती है। फर्स्ट है fluoroscopic unit with I I T V system. Second spot film device चाहिएगी, फोलिस कैथेटर चाहिएगा, लिग्नोकेन जेल चाहिएगी, फिफ्टी एम एल सिरिंज चाहिएगी हमें, स्टेराइल टॉवल चाहिएगा एंड एन एस चाहिएगा और Contrast Media की रिक्वायरमेंट होगी यहाँ पे हमें, ठीक है। एंड साथ ही साथ हमें एक बीटाडीन भी चाहिएगी ताकि हम जो ग्लांस पेनिस हो उसको अच्छे से क्लियर कर सके, एंटीसेप्टिक कंडीशंस के अंदर परफॉर्म करते हैं Procedure. अब हम बात करते अब हम बात करते हैं इसके Contrast Media की। Contrast Media कौन सा चाहिएगा हमें, non ionic and iodinated Contrast Media की रिक्वायरमेंट होगी वो की, जिसका एग्जांपल है आयोहेक्सोल। इसकी क्वांटिटी चाहिएगी हमें ट्वेंटी एम एल और इसको डाइल्यूट किया जाता है वन रेशियो थ्री थ्री के अंदर वो एन एस के साथ में। जो टोटल क्वांटिटी होगी इसकी एटी एम एल होगी, eighty M L with N S. इसके बाद बा-, हम बात करते हैं इसके पेशेंट की प्रिपरेशन, इसकी किस प्रकार से पेशेंट को प्रिपेयर किया जाता है बिफोर the Procedure. सबसे पहले हम क्या कर देते हैं कि explain the whole Procedure to the patient before the examination for reduce anxiety. Patient की एंजाइटी को कम करने के लिए हम सबसे पहले पेशेंट को क्या करते हैं, जो पूरे Procedure होता है उसको एक्सप्लेन कर देते हैं एग्जामिनेशन से पूर्व ही, ठीक है। उसके बाद sign by the patient, patient के द्वारा सहमति पत्र पर साइन किए जाते हैं and ask the to patient to remove clothing and wear a hospital gown. Patient से पूछ बोला कहा जाता है कि वो अपने कपड़े उतार के एक हॉस्पिटल गाउन दिया जाता है पेशेंट को, उसको पहनने के लिए कहा जाता है। उसके बाद में patient is asked to micturate prior to the Procedure. Patient से कहा जाता है कि वो Procedure से पूर्व मिक्चुरेट करके आए। कुछ Procedure से पहले ब्लैडर का एम्प्टी होना अनिवार्य होता है। उसके बाद बात करते हैं इसके Procedure की। Procedure में क्या है, patient lie in supine position on x-ray table. Patient को सुपाइन पोजीशन में एक्सरे टेबल पर लटाया जाता है। Taken a preliminary film cone, cone supine AP view for the baseline studies. Preliminary film ली जाती है वो भी कॉन सुपाइन एपी व्यू के अंदर बेसलाइन स्टडी के लिए। उसके बाद में under aseptic conditions catheterize the urinary bladder and residual urine is drain out.
कहते हैं जो एसेप्टिक कंडीशंस के अंदर हम उसके उसको कैथेटराइज करते हैं ब्लैडर को, एंड जो रेजिडुअल वॉल्यूम होता है यूरिन का उसको हम क्या कर देते हैं, ड्रेन आउट कर लिया जाता है उसको। उसके बाद में connect the syringe to the catheter and push the contrast slowly under fluoroscopic guidance. उसके बाद में हम सिरिंज को क्या करते हैं, कॉन्ट्रास्ट कैथेटर से कनेक्ट करते हैं। उसके कनेक्ट कैथेटर से कनेक्ट करने के बाद में Contrast Media को स्लोली स्लोली पुशअप करते हैं, वो भी फ्लोरोस्कोपिक गाइडेंस के थ्रू। उसके बाद में ask the patient to inform you when he was has to micturate. उसके बाद में पेशेंट से पूछा जाता है कि वो मिक्चुरेट करने की कंडीशन में है या नहीं। अगर वो मिक्चुरेट करता है तो उसके बाद में हम स्पॉट क्या करते हैं, spot images are taken during the patient is micturate in left and right oblique projections and reflex is recorded. जब पेशेंट मिक्चुरेट करने की कंडीशन में होता है तब पेशेंट को कहा जाता है कि वो मिक्चुरेट करे, तो मिक्चुरेट करता है तो हम क्या करते हैं, उसकी इमेज स्पॉट इमेज लेते हैं। जब वो मिक्चुरेट करता है तब तो स्पॉट इमेज लेते हैं, वो होते हैं इसकी right and left oblique projection के अंदर, जो कि इसके जो रिफ्लेक्स होते हैं उसको रिकॉर्ड किया जाता है उनके अंदर, ठीक है। वो होती है left anterior oblique and right anterior oblique film. उसके बाद में finally a full length view of the abdomen is taken to demonstrate any undetected reflex of the contrast medium that might have occurred in the kidney and to record the post micturition residue. Finally हम क्या करते हैं, फुल लेंथ जो एब्डोमेन की फिल्म होती है, कोई भी फिल्म लेते हैं तो जो वो फिल्म होती है उसको किसको डिटेक्ट करने के लिए लिया जाता है, जो जो भी किसी प्रकार का जो रिफ्लेक्स हमसे छूट गया है उस दौरान, तो उस रिफ्लेक्स जो रिफ्लेक्स क्या हो सकता है कि वेसिकुलेटरी रिफ्लेक्स हो सकता है, जो कि जो ब्लैडर होता है उससे ब्लैडर से यूरेटर की तरफ जो यूरिन का बैक फ्लो हो रहा है बाद में, तो उसको हम उसके अंदर रिकॉर्ड कर सकते हैं उसको। तो मिक्चुरेशन रेसिड्यू होता है, पोस्ट मिक्चुरेशन रेसिड्यू, उसके कारण जो किडनी के अंदर रिफ्लेक्स होता है उसको हम Contrast Media के, के द्वारा होने वाला जो रिफ्लेक्स होता है उसको हम रिकॉर्ड करते हैं इस फिल्म के अंदर। उसके बाद फिल्मिंग की बात करें तो इसके अंदर चार प्रकार की फिल्मिंग की जाती है। फर्स्ट है प्रीलिमिनरी फिल्म जो होती है बेसलाइन स्टडी के लिए, एंड सेकंड है फिलिंग फेज। फिलिंग फेज वाली इसमें तो full bladder in supine position, मतलब कैथेटराइजेशन के बाद में जो Contrast Media हमने इंजेक्ट किया था, पुशअप किया था, तो उसके बाद फिर एक फुल ब्लैडर फिल्म ली जाती है। तो ब्लैडर की किसी प्रकार के टीयरिंग को देखने के लिए या फिर किसी लीकेज को देखने के लिए। उसके बाद में है कि वॉइडिंग फेज। वॉइडिंग फेज होती है left anterior oblique and right anterior oblique की प्रोजेक्शन लिए जाते हैं इनके, जो उसके रिफ्लेक्स को देखने के लिए लिए जाते हैं। उसके बाद में है post voiding film. Post voiding film ली जाती है a full length film to show reflex and post void residual volume. किसी प्रकार का जो अनडिटेक्टेड रिफ्लेक्स था उसको शो करने के लिए एंड जो रेजिडुअल वॉल्यूम होता है Contrast Media का उसको देखने के लिए ये पोस्ट वॉइडिंग फिल्म ली जाती है आफ्टर वॉइडिंग।
ठीक है, तो ये फिल्म देख सकते हैं आप, ये है इसकी प्रीलिमिनरी फिल्म एंड ये है इसकी फुल ब्लैडर फिल्म। ये तो इसकी प्रीलिमिनरी फिल्म हो गई और ये होगी इसकी प्री वॉइडिंग फिल्म, मतलब वॉइड करने से पहले इसकी ये फिल्म ली जाती है। और ये होती है प्रीलिमिनरी फिल्म जो ये होती है बेसलाइन स्टडी के लिए, के लिए सॉरी ब्लैडर के अंदर किसी प्रकार की एबनॉर्मलिटी हो उसको देखने के लिए। और जो ये फिल्म है left right anterior oblique film है ये, एंड ये फिल्म है लेफ्ट एंटीरियर ओब्लिक, जिसके अंदर की जो लेफ्ट की जो राइट पैर है वो आगे की तरफ है और इसके अंदर जो राइट पैर लेफ्ट पैर है वो आगे की तरफ है, उसकी तरफ यूरिथ्रा का यूरिथ्रा है और इसके अंदर राइट की तरफ यूरिथ्रा है। तो इस प्रकार इसको लेफ्ट राइट एंटीरियर मतलब राइट पैर क्या है आगे की तरफ है और ओब्लिकली है, और इसमें क्या है लेफ्ट जो लेग होता है वो आगे की तरफ होता है और ओब्लिकली होता है, इसलिए इनको right anterior and left anterior oblique नाम दिया गया है। उसके बाद में बात करते हैं ये जो लास्ट वाली फिल्म होती है वो होती है वेसिको यूरेट्रिक रिफ्लेक्स को रिकॉर्ड करने के लिए, जो और जो रेजिडुअल वॉल्यूम होता है उसको देखने के लिए। तो इस जो डायग्राम है इसमें आप देख सकते हैं कि जो ब्लैडर है इसमें क्या है कि ये पोस्ट वॉइडिंग फिल्म है इसी किसी पेशेंट की, तो इसमें इसने मिक्चुरेट करने के बाद में भी इसमें कुछ क्या है रेजिडुअल वॉल्यूम बचा हुआ है और इसके अंदर एक रिफ्लेक्स दिखाई दे रहा है, मैं यहाँ से लेके यहाँ तक, मतलब जो ब्लैडर से इसका यूरिन का बैक फ्लो हो रहा है यूरेटर के अंदर, जो लेफ्ट साइड के अंदर, तो ये शो कर रहा है vesico ureteric reflux in left side ureter, left side ureter के अंदर बैक फ्लो हो रहा है यूरिन का, ठीक है। उसके बाद पॉसिबल कॉम्प्लिकेशन की बात करते हैं हम, तो किसी प्रकार की कठिनाई होती है इस Procedure के दौरान, कॉन्ट्रास्ट से रिएक्शन हो सकता है इसमें, और जो कॉन्ट्रास्ट इंड्यूस्ड सिस्टाइटिस का फॉर्मेशन हो सकता है, कैथेटरल ट्रोमा हो सकता है एंड यूटीआई की कंडीशन, ये सभी कॉम्प्लिकेशन इस Procedure के दौरान हो सकते हैं। आफ्टर केयरिंग की बात करें तो patient taken plenty of fluid, बहुत अधिक मात्रा के अंदर पेशेंट्स को फ्लूइड लेने के लिए कहा जाता है। सो स्टूडेंट्स आज का ये लेक्चर हुआ complete. So thank you so much.